नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 20 मई सुबह 6 बजे राजस्थान की खास खबरें। कर्मचारी चयन बोर्ड की शारीरिक शिक्षक भर्ती परीक्षा 2021 में फर्जी तरीके से नियुक्ति के मामले बढ़ते जा रहे हैं। दो साल पहले बोर्ड ने 5,546 पदों पर पीटीआई की भर्ती की थी। एसओजी ने इनके दस्तावेजों की जांच की तो 2200 पीटीआई की डिग्रियों में गड़बड़ी मिली। अब तक 878 के डॉक्यूमेंट्स की जांच पूरी हो चुकी है। इन्होंने बिना यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिए और बिना ट्रेनिंग लिए परीक्षा दी थी। एसओजी की जांच में सामने आया कि संदिग्ध अभ्यर्थियों के एनरोलमेंट नंबर और यूनिवर्सिटी के एनरोलमेंट नंबर अलग अलग हैं। इसी तरह तह तक गए तो पता चला कि सभी ने देश भर की कई यूनिवर्सिटी की फर्जी डिग्री लगाई है। ये वही लोग हैं जिन्होंने दलालों के जरिए परीक्षा दी थी। दलालों ने पहले अभ्यर्थियों को भर्ती परीक्षा में पास कराने की गारंटी देकर तीन से पाँच लाख रुपए में सौदा तय किया। इनकी यूनिवर्सिटी में एनरोलमेंट करवाया, आवेदन के साथ लगाने के लिए डमी डिग्री की फोटोकॉपी दी। बोर्ड अध्यक्ष आलोक राज का कहना है कि जो भी दोषी होगा उसकी जगह नए को लगाया जाएगा। जम्मू कश्मीर के पहलगाम में जयपुर से घूमने गए पति पत्नी पर आतंकवादियों ने हमला कर दिया। यानेर इलाके में एक रिसोर्ट में हुई फायरिंग में दोनों घायल हो गए। उन्हें अनंतनाग के जीएमसी हॉस्पिटल में भर्ती करवाया गया है। जम्मू कश्मीर पुलिस के मुताबिक जयपुर की 35 वर्षीय फरहा खान और उनके 38 वर्षीय पति तबरेज खान को बस में चढ़ने के दौरान गोली मारी गई। इस आतंकी हमले की जिम्मेदारी आतंकी संगठन द रेजिस्टेंस फ्रंट ने ली है। इसका संबंध लश्कर ए तैयबा से है। हमले के बाद पूरे एरिया में दहशत फैल गई और काफी देर तक गोलीबारी की आवाज आती रही। वे आतंकी मौके से फरार हो गए। इसके बाद सुरक्षा बलों ने घायलों को हॉस्पिटल पहुंचाया और इलाके में सर्च ऑपरेशन शुरू किया। जयपुर में रहने वाले परिजनों के मुताबिक फरहा और तबरेज जयपुर के ब्रह्मापुरी इलाके के रहने वाले हैं। तीन चार दिन पहले जयपुर से करीब 50 लोगों के साथ एक ग्रुप में कश्मीर घूमने गए थे। तबरेज जयपुर में प्रॉपर्टी का काम करते हैं और फरहा हाउसवाइफ है। उनके साथ उनके दो छोटे बच्चे भी गए थे। वे किस हालत में हैं फिलहाल ये पता नहीं लग पाया है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत शिक्षा विभाग ने आरटीई में प्रवेश के लिए लॉटरी निकालकर इतिश्री तो कर ली है, लेकिन स्कूलों की मनमानी रुकने का नाम नहीं ले रही है। लॉटरी निकलने के बाद स्कूल पहुंच रहे अभिभावकों से समझौता किया जा रहा है। स्कूलों का कहना है कि सरकार अगर नर्सरी कक्षा में आरटीई का पैसा नहीं देती है तो स्कूल की फीस देनी होगी। स्कूलों की ओर से एग्रीमेंट भी करवाया जा रहा है। ऐसे में प्रदेश के अभिभावक असमंजस में हैं। आरटीई लॉटरी में बच्चों का चयन होने के बाद भी प्रवेश के लिए परेशानी हो रही है। इधर शिक्षा विभाग के पास भी अभिभावकों की ओर से शिकायतें आ रही हैं। विभाग अभी इस मामले में कोई निर्णय नहीं ले पा रहा है। बताया जा रहा है कि आचार संहिता खत्म होने के बाद शिक्षा विभाग सरकार स्तर से इस समस्या का हल निकालेगा। ऐसे में अभी शिक्षा विभाग आचार संहिता खत्म होने का इंतजार कर रहा है।
जयपुर के जेके लोन अस्पताल में ब्लड बैंक से प्लाज्मा चोरी मामले में उच्च स्तरीय जांच कमेटी ने अपनी 10 दिन लंबी जांच पूरी कर रिपोर्ट चिकित्सा शिक्षा विभाग की एसीएस शुभ्रा सिंह को दी है। रिपोर्ट में कई बड़े चेहरों की मिलीभगत और भूमिका संदिग्ध पाई गई है। ब्लड बैंक से छिहत्तर नहीं 2000 से ज़्यादा बैग का रिकॉर्ड गायब मिला है। रिपोर्ट में कहा गया है कि senior lab technician Kishan Sahay Kataria और ब्लड बैंक के एपीओ डॉक्टर सत्येंद्र चौधरी अलग अलग निजी ब्लड बैंक से जुड़े हुए थे और सहमति से अपने अपने ब्लड बैंक को फायदा पहुंचाने के लिए प्लाज्मा खुर्द बुर्द कर रहे थे। 2021 के एसएमएस ब्लड बैंक से ट्रांसफर होकर जेके लॉन में आए किशन सहाय ने कुछ समय बाद डॉक्टर सत्येंद्र को कॉन्फिडेंस में लिए बिना अपनी मनमानी करनी शुरू कर दी, जो डॉक्टर सत्येंद्र को नागवार गुजरी। इसी रंजिश के चलते कटारिया को रंगे हाथों पकड़वाने का सारा खेल रचा गया। इसमें लैब के दो से तीन कर्मचारी भी शामिल हैं, लेकिन इसका मतलब यह भी नहीं है कि कटारिया की इस चोरी में भूमिका नहीं है। पूरे प्लाज्मा चोरी कांड में कमेटी ने तीन मुख्य किरदारों की भूमिका को संदिग्ध माना है। भीलवाड़ा के शाहपुरा के कोटड़ी थाना क्षेत्र में 2 अगस्त 2023 को अपने खेत पर बकरियां चराने गई नाबालिग बालिका के साथ सामूहिक दुष्कर्म कर हत्या करने के मामले में पोक्सो कोर्ट ने दो आरोपियों को दोषी करार दिया। वहीं सात महिला पुरुष आरोपियों को दोष मुक्त कर दिया। न्यायालय आज सोमवार को दोषी दोनों मुख्य आरोपी कालू और कान्हा को सजा सुना सकता है। विशेष लोक अभियोजक महावीर किसनावत ने कहा, इस मामले में नौ महिला पुरुष आरोपियों की ट्रायल पोक्सो कोर्ट में जारी थी, जिसमें सरकार की ओर से तिरालीस गवाहों के बयान पंजीबद्ध करवाए गए, जिसमें से बयालीस गवाहों ने अभियोजन साक्ष्य को टाइट किया। वहीं इस मामले में एक महिला गवाह ने अभियोजन साक्ष्य के खिलाफ बयान दिया, जिस पर स्पेशल पीपी किसनावत ने महिला गवाह को पक्षद्रोही घोषित किया, क्योंकि यह महिला गवाह प्रकरण के मुख्य अभियुक्त की सास थी। प्रदेश में हीट वेव का असर तेज हो रहा है। दिन के अधिकतम तापमान में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। प्रदेश के आठ शहरों में दिन का अधिकतम तापमान 46 डिग्री से अधिक पहुंच गया। इसी प्रकार 16 शहरों में दिन का पारा 45 डिग्री पार आ गया। सबसे अधिक दिन का अधिकतम तापमान बाड़मेर में 46.9 डिग्री दर्ज किया गया। देश में यह सर्वाधिक तापमान बताया जा रहा है। मौसम विभाग की माने तो आगामी तीन दिन के दौरान अधिकतम तापमान में कोई परिवर्तन नहीं होगा। हीट वेव का दौर आगामी एक सप्ताह तक जारी रहने की संभावना है। जोधपुर, बीकानेर संभाग में अधिकांश भागों व जयपुर, भरतपुर, कोटा संभाग के कुछ भागों में अधिकतम तापमान 46 डिग्री के आसपास दर्ज होने और हीट वेव की संभावना है। जोधपुर, बीकानेर संभाग व शेखावाटी क्षेत्र में कहीं कहीं तीव्र हीट वेव चलेगी। धौलपुर पुलिस ने बसई डांग क्षेत्र के नियाती के जंगलों में मुठभेड़ के दौरान जिले के नंबर वन खूंखार अपराधी एक लाख के इनामी धर्मेंद्र उर्फ लुक्का को चार साथियों समेत गिरफ्तार किया है। इनमें दो अपराधी नाबालिग होने पर उन्हें निरुद्ध किया। पुलिस ने डकैत गैंग से पांच हथियार समेत साठ जिंदा कारतूस बरामद किए। एसपी सुमित मेहरड़ा ने बताया कि मुखबिर से सूचना मिली कि लुक्का को साथियों के साथ नियाती के जंगलों में देखा गया है। सूचना पर बाड़ी सीओ नरेंद्र कुमार के नेतृत्व में डीएसटी क्यूआरटी, बाड़ी, सदर, बसई डांग, सोने का गुर्जा थाना पुलिस मौके पर पहुंची और डकैत को सरेंडर करने के लिए कहा, लेकिन डकैत धर्मेंद्र उर्फ लुक्का और उसके सहयोगियों ने पुलिस को टारगेट कर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। पुलिस की ओर से भी आत्मरक्षा में डकैतों की गैंग पर फायरिंग की गई। पुलिस की तरफ से 50 एवं डकैतों की तरफ से करीब 40 राउंड फायर की गई। फायरिंग के दौरान पुलिस ने घेराबंदी कर डकैत धर्मेंद्र उर्फ लुक्का, डकैत रामब्रिज एवं रामू को दबोच लिया। केंद्र में कांग्रेस सरकार बनने पर राम मंदिर के अस्तित्व पर खतरे के पीएम नरेंद्र मोदी के बयान पर पूर्व सीएम अशोक गहलोत ने पलटवार किया है। अमेठी में मीडिया से बातचीत में गहलोत ने कहा, कांग्रेस सरकार बनने पर राम मंदिर को कोई खतरा नहीं है। राम मंदिर सुप्रीम कोर्ट के आदेश से बना है। उन्होंने कहा, अगर सरकार एनडीए की नहीं होती और यूपीए की होती, कांग्रेस सरकार होती तो भी राम मंदिर बनता। यह सुप्रीम कोर्ट का आदेश है। पीएम मोदी और बीजेपी के नेता भ्रम फैला रहे हैं, अब उनके भ्रम में कोई आने वाला नहीं है। लोग समझ गए हैं कि मोदी जी झूठ बोलते हैं, चुनाव जीतने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। गहलोत ने कहा, इनके धर्म से लेकर हर कोई हथकंडे पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। लोग समझ गए हैं कि महंगाई, बेरोजगारी असली मुद्दे हैं। देश में प्यार मोहब्बत, भाईचारे का मुद्दा है। मुद्दे वही हैं जो राहुल गांधी बार बार बोलते हैं। आप 22 उद्योगपतियों का 16 लाख करोड़ का कर्ज माफ कर सकते हो तो गरीब किसान मजदूर ने क्या बिगाड़ा है। अजमेर जिले में तंत्र विद्या का डर दिखाकर युवती से अढ़ाई करोड़ रुपए हड़पने के मामले में आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। अढ़ाई करोड़ हड़पने के बाद आरोपी ने बड़ी राशि ऑनलाइन जुआ खेलकर गंवा दी। पुलिस ने कुछ जेवरात और राशि आरोपी से बरामद किए हैं। एसपी देवेंद्र बिश्नोई ने बताया कि 13 मई को नवाब का बेड़ा क्षेत्र में रहने वाली युवती ने क्लॉक टावर थाने में दर्ज रिपोर्ट में बताया कि दूसरे लॉकडाउन के समय तारागढ़ निवासी सैयद मशीयत हुसैन के साथ उसकी जान पहचान हुई। उसका आरोप था कि सैयद मशीयत हुसैन ने जादू टोना व तंत्र विद्या का डर दिखाकर बैंक से पैसे निकाले, साथ ही बैंक लॉकर से कीमती गहने निकालकर गिरवी रखकर राशि हड़प ली। इसके बाद इन पैसों से आरोपी ने ऑनलाइन जुआ खेला और पैसे गंवा दिए। आरोपी पीड़िता को बहलाता फुसलाता रहा कि सट्टे में पैसा कमाकर वह उसे मुनाफे के साथ लौटा देगा। इस तरह आरोपी ने करीब अढ़ाई करोड़ रुपए हड़प लिए। मई 2008 में जयपुर में हुए सिलसिलेवार बम धमाकों के बाद चांदपोल हनुमान मंदिर के बाहर मिले जिंदा बम मामले में सुप्रीम कोर्ट के सशर्त जमानत आदेश के बाद नाबालिग आरोपी को एक लाख रुपए की सुपुर्दगी और पचास पचास हजार रुपए की दो जमानतों पर संप्रेषण किशोर गृह से रिहा हो गया। हालांकि नाबालिग आरोपी को रोजाना एटीएस के ऑफिस में हाजिरी देनी होगी और अपना पासपोर्ट भी सरेंडर करना होगा। आरोपी के अधिवक्ता मिनहाजुल हक ने बताया कि वह जयपुर बम ब्लास्ट से जुड़े केसों में 14 साल से बंद था और सुप्रीम कोर्ट की उसकी जमानत मंजूर करने के बाद रिहा हुआ है। गौरतलब है कि सुप्रीम कोर्ट ने नाबालिग आरोपी को पिछले दिनों ही सशर्त जमानत देते हुए किशोर बोर्ड को केस की ट्रायल तीन महीने में पूरी करने का निर्देश दिया था। इसके अलावा नाबालिग आरोपी पर कई तरह की शर्तें लगाई थी।
नागौर जिले के डिडवाना कुचामन के पिलवा गांव में महिला समूह को लोन दिलाने के नाम पर 25 लाख रुपए की ठगी करने का मामला सामने आया है। पुलिस ने इस मामले में एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। पिलवा थाना अधिकारी विनोद कुमार ने बताया कि पिलवा थाने में करीब तीन माह पूर्व महिला समूह को लोन दिलाने के नाम पर धोखाधड़ी का मामला दर्ज हुआ था। पिलवा थाना क्षेत्र के ग्राम रतनास निवासी महिलाओं ने यह मामला दर्ज करवाया था। जिला पुलिस अधीक्षक राजेंद्र कुमार मीना के निर्देशन अनुसार कार्रवाई करते हुए आरोपी 26 वर्षीय रामनिवास मेघवाल निवासी रतनास थाना पिलवा को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस आरोपी से पूछताछ कर रही है। थानाधिकारी ने बताया कि गरीब महिलाओं को विश्वास में लेकर अलग अलग फाइनेंस कंपनी से लोन उपलब्ध करवाने के नाम पर आरोपी डॉक्यूमेंट्स इकट्ठे कर अंगूठा लगवा लेते थे। इस तरह लगभग 25 लाख रुपए लेकर आरोपी रामनिवास मेघवाल फरार हो गया था।